स्टांडरेट सब्जेक मैठ्स चेप्टर फाइव रिटा इन डली प्रिविएसली विए स्टडी अबाउट एक्सराइज नुबर 5.1 तोड़े विए ग्राफ और पाइग्राफ और पाइग्राफ ये है क्या तो पाइग्राफ में अगर मैं ऐसा बोलू कि मेरी बॉडी में 1 5.3 छितना ब्लड है ंगीतना मेरी ब्लडम冷 में 1 बीडगर में से 100 मेंसे और Nab 3 तो 13.3 3.3 3.3 जितना ब्लड मेरे बिड़े में में है मैंस किसी वी चीज़ का परसंटेज आप को टोटल में से कितना काउंट करते हो वो ही उसी से पाई चार्ट बनता है मैं ऐसा मान लेता हूँ कि कोई एक क्लास है मेरा उस क्लास में 50% गर्ल है और 50% जितने बोईस है तो देखो यह पूरा ग्राफ हमको दिखाया हुआ है पूरा ग्राफ कह से कह जाएका वह सिर्फ erggend मैं थोड़ा से पड़ लेका यह मंत्स से स्देarl होता है तो 0 पर यके यहां पर जाएंगे तो 9 कि मैं इसक्ते से 90-100 naval इच से और सभूर अगर मैं एक व्रेंचरी जैगा तोटल तोटल पूरा आप एक रावड घुमेंगे तोटल 360 कुमोगे थोटल अगर यहां से स्टार्ट करके मैं मेरी बिल्दा दह साव यह फूरा सेफावाघoule एसा यह उसका सेंटर अगर में यहां से अग्छार 90 सबसे maximum कितना है 90 यह maximum 90 अगें यह left side पर आप जाओगे तो यह कितना हो जाएगा 180 0 से 90 90 से 180 180 से अगें नीचे तो अगें कितना है 270 270 से अगें हम आगे जाएंगे तो कितना बन जाएगा 360 सब्सक्राइब इर वकें तो यहां पर देखो जीरो से 90 90 से 180 180 170 270ं से अगर मैं बोलू की मेरा एक राउंड कंप्लीट हो रहा है कितना एक राउंड कंप्लीट हो रहा है तो कितना आएगा डिगरी मिंस। कितना एंगल आएगा तो totaल 360 अभी देखो मैं ऐसा मिलता हूं कि क्लास में 50% गल है और 50% बॉर तो यह 360 का सब्सक्राइब यहां जो मैंने शेड़ेट पाड किया है उतने में बॉर होँगे जितना सेड़ेट किया उतने में boys होंगे और नीचे जो दीए वो गल्स यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर नीचे देखो दिया हुआ है कि अगर second graph ऐसा है कि walk walk जो है वो 40% है cycle जो है 20% है और बस 40% है तो हम यह area कैसे decide करेंगे तो वही मैं आपको बता देता हूँ को area हम कैसे decide करेंगे तो दीख second दूसरी एक figure बना देते हैं यह दूसरी figure अगें यह center 0, 90, 180, 270 और अगें 360 अभी इसका मुझे 40% करना है किसका यह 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 है न वो 40 तो इसका मुझे 40% करना है तो पप्था है पूरे का 360 का 100 होगा 40 का कितना होगा तो वो करने के लिए क्वगतना पड़ेगा मुझे 360 का 100 हो रहा है तो 40 का कितना होगा तो पहले find गडरोगि 40% तो हम स्टैप ऐसे बनाते देध कि अगर मैं पूरा 360 गूम जाता हूँ मिस हम ऐसे बोल सकते कि अगर 100% है तो उसके लिए एंगल 360 बनता है लेकिन अगर मुझे 40% आई ये तो कितना बनेगा तो इसको हम कैसे step में कैसे लिखेंगे तो ये अगर मैं माल लेता हूँ first ये माल लेता हूँ second और ये माल लेता हूँ third तो इसमें क्या होगा second cross third divided by one तो second कि कितना है? 360, third कितना है? 40, multiply 40 और divided means one, one means कितना है? 100 100 से 20 यहाँ पे तो 20 यहाँ पे तो 36 और 4 का multiply करो तो जो answer आएगा वो answer इस angle का 40% होगा अगर मुझे 20% find करना है तो ऐसे कर सकता हूँ direct देखो ये मैंने step से आपको बताया अगर step से नहीं करना आपको direct करना है तो मैं ऐसा बोलू कि 360 का 20% तो 360 का 20% हमको पता है percent जब भी remove होता है तो denominator में क्या आता है? 100 तो 360 multiplied 20 divided by 100 तो ये 0, 1, 0, 1, 0 means 2, 2, 0 कटे तो 360 into 2 means 72 तो यहाँ पर जो भी angle 0 से start होके 72 तक जाता है तो ये जो 72 तक ये जो shaded वाला part है वो आपका part हो जाएगा 20 percent means क्या करना है जो भी हमको दिया है वो 360 तो पूरा होगा 20 है तो 20 divided by 100, 40 है तो 40 divided by 100, फिर 15 है तो 15 divided by 100, फिर 10 है तो 10 divided by 100, 25 है तो 360 into 25 divided by 100 ऐसे करके आप किसी भी circle में से या तो किसी भी pie chart में से किसी भी चीज़ का percentage निकाल सकते हो अगें किसी भी चीज़ में से हमको अगर pie chart या circle हमको draw किया है तो उसमें से हमको percentage चाहिए, cycle, car, walk इन सब के हमको percentage चाहिए, तो percentage के लिए क्या रहेगा तो देखो, यहापे 40% है, तो 360 का 40, तो 360 into 40 divided by 100, तो इसका हो गया यह 40% walk, तो 360, 40 divided by 100, तो इसका मिल जाएगा 20% तो 360 into 20 divided by 100, तो उसका हो जाएगा 15% news, तो 360 into 15 divided by 100, तो यह news का हो जाएगा informative, तो 360 into 10 divided by 100, तो informative हो जाएगा sport, 25% तो 360 into 25, 100, तो यह इसका भी हो जाएगा ऐसे काभी आप किसी भी चीज़ में कितना area cover कर रहा है round में से वो आप find कर सकते हो